क्या गुजरी होगी उस बूडी मा के दिल पर जब उसकी बॉट ने कहा मा जी आप अपना खाना बना लेना, मुझे उर उन्हें आज एक पार्टी में जाना है बूडी मा ने कहा, बेटी मुझे ग्यास चुला चलाना नहीं आता बेटे ने कहा, मा पास वाले मंदिर में आज भड़ना रहा है तुम वहाँ चली जाओ ना, खाना बनाने कोई लौवध ही नहीं आएगी मा चुपचा पभूचपल पहें पर मंदिर क्यों रोहोचे यहाँ पूरा वाक्या दस साल का बेटा रोहन सुपना पार्टी में जाते वगड़ रास्ते में रोहन ने अपने पापा से कहा पापा, मैं जब बहुत बड़ा आद्मी बन जाओंगा ना तब मैं भी अपना घर किसी मंदिर के पास ही बनाओंगा मा ने बड़ी उच्चुपता आवश पूचा, क्यों बेटा? रोहन ने जो जवाब दिया उसे सुनकर उस बेटे और बहु का सिर शर्म से नीचे चुक है जो अपनी मा को मंदिर में छोड़ा आये थे रोहन ने कहा क्योंकि मा जब मुझे भी किसी दिन ऐसी ही किसी पार्टी में जाना होगा तब तुम भी तो किसी मंदिर में भड़नारे में खाना खाने जाओगे न और मैंने चादा की तुम्हें दूर के मंदिर में ना जाना पड़े पत्थर तब तक सलामत है जब तक वो परवत से चुड़ा है पत्ता तब तक सलामत है जब तक वो पेट से चुड़ा है इंसान तब तक सलामत है जब तक वो परिवार से चुड़ा है क्योंकि परिवार से अलग होकर आजागी तो मिल जाती है लेकिन समस्कार चले जाते हैं एक कबर पर लिखा था किसको क्या इलजाम दे दूं दोस्तों जिंदगी में सताने वाले भी अपने थे और दपनाने वाले भी अपने थे अच्छे लगें तो जरूर शेयर करें